सो गाइस आज हम बनाएँगे डेढ़ किलो में टॉल केक कुछ इस तरीके से। तो गाइस इस केक को मैंने कैसे बनाया है वो मैं इस वीडियो पे बात करूँगा। तो गाइस सबसे पहले मुझे लेना होगा तीन half kilo sponge. And guys मैं हाफ़ किलो स्पॉन्ज की रेसिपी अगर बताऊँ, हाफ़ किलो का जो स्पॉन्ज है इसको बनाने के लिए आपको 250 ग्राम प्रीमिक्स पाउडर एंड 125 ग्राम वाटर से मिक्स करके 15 ml ऑयल को उसके ऊपर ऐड कर देना है एंड प्रॉपर मिक्स करके जो केक का बैटर बनता है उसको गाइस आप फोर इंच की मोल्ड पे डाल के आप स्पॉन्ज जो है वो बना सकते हो। तो गाइस उसी तरीके से मैं हाफ़ किलो तीन स्पॉन्ज को बनाया हूँ एंड स्पॉन्ज बनाने के बाद अभी मैं इसको कटिंग करके लेयर कर दूँगा। लेकिन गाइस हमारा जो केक है वो टू टीयर का है, लेकिन गाइस यहाँ पे मैंने लिया हूँ तीन हाफ़ किलो स्पॉन्ज। तीन हाफ़ किलो स्पॉन्ज पे टू टीयर का केक कैसे बनता है, तो गाइस इस टेक्निक को देखने के लिए वीडियो की एंड तक ज़रूर बने रहना। एंड गाइस काफ़ी बार ऐसा होता है कि टॉल केक को आइसिंग करते टाइम आपका जो फिनिशिंग है वो प्रॉपर नहीं हो पाता, उसका भी सॉल्यूशन मैंने इस वीडियो पे बताया है। तो गाइस आप एंड तक ज़रूर बने रहना। आप अगर हमारे चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पे क्लिक ज़रूर कर लेना, ताकि गाइस मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन अब तक ज़रूर पहुँचे एंड गाइस आप मेरे वीडियो को देख सकें एंड सीख सकें। तो गाइस अभी मैं लेयरिंग कर रहा हूँ एंड गाइस अभी ध्यान से देखना मैं कैसे लेयरिंग कर रहा हूँ। पहले जो हाफ किलो स्पॉन्ज था इसको मैंने केक को लेयरिंग कर लिया है। उसके बाद अगेन मैं उसके ऊपर दोबारा से लेयर करूँगा एंड इस लेयर के ऊपर नीचे का जो हाफ किलो केक है इसको मैं बिठा दूँगा। तो गाइस जैसे कि हमारा पहला एक किलो का टॉल केक बन गया है। अभी गाइस इस केक के ऊपर दूसरा केक हम ड्रॉप कराएँगे। तो गाइस ऑब्वियसली हम हाफ किलो केक को इसके ऊपर अगर ड्रॉप कराएँगे तो गाइस वो कभी टू टीयर का जो शेप है उस जैसा नहीं लगेगा, मतलब टू टीयर केक लगेगा ही नहीं। इसलिए गाइस हम क्या करेंगे, ये जो केक है इसको हम कटिंग कर लेंगे ढाई सौ ग्राम की साइज पे। इसका साइज़ जो है वो ढाई सौ ग्राम की साइज होगा, लेकिन गाइस इसकी हाइट हम काफ़ी बढ़ा देंगे साइड की ओर। जो हमने स्पॉन्ज को कटिंग किया है इसी स्पॉन्ज को हम इस छोटी केक के अंदर यूज़ करेंगे। तो गाइस इसका जो हाइट है वो भी बन जाएगा एंड हमारा जो वेट है वो भी ठीक ठाक ही रहेगा, मतलब कॉस्टिंग सेम रहेगा एंड वेट हाइट वाला केक बन जाएगा छोटा वाला। तो गाइस छोटा वाला केक को हाइटिंग हाइट में बनाने के लिए पहले तो हमको कुछ इस तरीके से केक को कट कर लेना होता है एंड जितने भी मैंने साइड के ओर से कट किया हूँ वो सबको मैं इस केक के अंदर मैं यूज़ कर दूँगा, ताकि गाइस वेट सेम रहे एंड केक का हाइट जो है वो भी बरकरार रहे।
तो गाइस मैं बोलते बोलते मैं गलती से <laughs> वही लेयर को मैं ऊपर की ओर लगा दिया हूँ। मुझे, मैं भूल गया था अंदर की ओर वो कटा हुआ केक लगाना चाहिए, <laughs> मतलब ध्यान नहीं था। तो गाइस मैं वही अंदर की ओर इस तरीके से यूज़ कर दूंगा ताकि गाइस हमारा हाइट जो है वो बन जाए। इससे मैंने लेयर कर दिया। अभी गाइस इसके ऊपर मैं क्रीम से लेयरिंग करके इस तरीके से उसके ऊपर जो प्लेन वाला स्पॉन्ज है इससे मैं लेयर कर दूंगा ताकि गाइस मैं जब भी केक को आइसिंग करूं तो वो प्रॉपरली मैं आइसिंग कर सकूं एंड आइसिंग का जो फिनिशिंग है वो भी अच्छा रहे। एंड गाइस आप अगर प्लेन स्पॉन्ज यूज़ करते हो तो गाइस उसमें क्या होता है कि आइसिंग का जो फिनिशिंग है वो काफ़ी अच्छा रहता है। तो गाइस हमने तो यहाँ पे कटिंग करके स्पॉन्ज को यूज़ किया है, इसलिए गाइस हम साइड की ओर नाइफ से इस तरीके से कट कर लेंगे एंड केक का जो छोटा बड़ा साइज है वहाँ पे हम प्लेन कर लेंगे। प्लेन करने में क्या होगा, जब भी हम केक को आइसिंग करेंगे तो गाइस आइसिंग का सो गाइस पीछे की ओर मेरे भैया मुझे पुकार रहे थे तो थोड़ा नॉइस आ गया था। तो गाइस मैं क्या बोल रहा था, इस केक का जो साइड की ओर मैं कुछ इस तरीके से नाइफ से कटिंग करके प्लेन कर दूंगा। एंड गाइस आप जब भी कोई से भी केक आइसिंग करो तो गाइस लेयरिंग में अगर इस तरीके से दिक्कत सा आ जाता है तो गाइस आपको नाइफ से कटिंग करके प्लेन कर लेना है। प्लेन इसलिए करना है क्योंकि गाइस मैं अब जब भी केक को आइसिंग करो वो प्रॉपरली फिनिशिंग से आइसिंग कर सको। अगर कहीं पे भी केक स्पॉन्ज ज़्यादा है कम है, उससे क्या होगा, आपका जो आइसिंग है वो प्रॉपर फिनिशिंगली नहीं हो सकेगा। इसलिए गाइस आपको नाइफ से कटिंग करके चारों ओर प्लेन कर लेना है ताकि गाइस क्रीम जो है वो अच्छे से आप क्रीम को फिनिशिंग कर सको। तो गाइस ये बन गया है। एंड गाइस अभी हम इस केक को आइसिंग करेंगे। पहले गाइस एक किलो की टॉल केक को मैंने ले लिया है। एंड गाइस अब जब भी कोई से भी केक आइसिंग करो तो गाइस उसके ऊपर पहले तो इस तरीके से पतला करके क्रीम को रब ज़रूर कर देना। एंड टॉल केक में तो ज़रूर से ही करना, नहीं तो गाइस केक का फिनिशिंग लाने में काफ़ी दिक्कत रहता है। तो गाइस अभी हम इसको आइसिंग करेंगे। आइसिंग करने के लिए गाइस मैंने लिया है बटर पेपर। बटर पेपर से पाइपिंग बना के इसको केक को भी मैं आइसिंग करूँगा। टॉल केक अगर आप नाइफ से आइसिंग करते हो तो गाइस उसमें क्या होता है कि काफ़ी दिक्कतें होता है, क्योंकि गाइस हर एक जगह पे क्रीम सेम तरीके से नहीं ऐड होता है। एंड जब भी आप केक को आइसिंग करो तो कहीं पे कम, कहीं पे ज़्यादा, कहीं पे बड़ा, इस तरीके से दिक्कत हो जाता है। तो गाइस आपको इस तरीके से पूरे केक में ही पाइपिंग को कर देना है। एंड उसके बाद गाइस मेरा पाइपिंग ख़त्म हो गया है, इसलिए गाइस मैं थोड़ा नाइफ से ऊपर की ओर लेके ऐड कर दूंगा। आपको भी आप चाह, आप अगर कर सकते हो तो इस तरीके से कर देना, नहीं तो गाइस आप पाइपिंग बैग में पैक करके ही इस तरीके से प्लेन करना। उसके बाद गाइस नाइफ से बस आपको साइड की ओर थोड़ा दबा के प्लेन कर देना है। उसके बाद भी कहीं ना कहीं पे ऐसा ज़रूर रहेगा जहाँ पे कम क्रीम ज़्यादा क्रीम रहेगा, उस पर क्या करना है आपको नाइफ से क्रीम लेके वहाँ पे ऐड कर देना है। एंड गाइस आप कोई सा भी केक आइसिंग करो, स्पेशली टॉल केक जब मैं आइसिंग कर रहा हूँ तो गाइस साइड के ओर क्रीम एक्स्ट्रा होके निकलना ये बहुत ज़रूरी है। एंड गाइस मैं नाइफ से आइसिंग कर रहा हूँ, इसलिए गाइस साइड के ओर प्रॉपर एक ही बार में फिनिशिंग हो रहा है। जैसे कि गाइस मैं अक्सर आपको बोलता हूँ केक को प्ला, प्लास्टिक स्केपर से या पैन कार्ड अदर कार्ड से भी आप आइसिंग कर सकते हो, लेकिन गाइस आप अगर टॉल केक बनाते हो तो गाइस उसको आप कोशिश करना नाइफ से ही आइसिंग करने का, क्योंकि गाइस आप अगर नाइफ से आइसिंग करते हो इसलिए तो गाइस ये जो टॉल केक है ये एक ही बार में प्रॉपर फिनिशिंग हो जाता है। क्योंकि गाइस केक लंबा है, आप अगर पान कार्ड या अदर कार्ड से प्रेशर करोगे तो गाइस नीचे की ओर फिनिशिंग हो जाएगा, ऊपर की ओर फिनिशिंग नहीं होगा। उसके बाद गाइस मैंने यहाँ पे प्लास्टिक पतला पेपर यूज़ किया है, लेकिन गाइस साइड की ओर आप देख सकते हो यहाँ पे क्रीम कम था, इसलिए गाइस मैं ये प्लास्टिक पेपर से ही वहाँ पे क्रीम थोड़ा ऐड कर दिया हूँ। तो गाइस इस तरीके से आपको भी जहाँ पे क्रीम कम वहाँ पे ऐड कर देना है एंड जहाँ पे ज़्यादा है वहाँ पे कुछ इस तरीके से प्लेन कर देना होता है। तो गाइस अभी हम क्या करेंगे, ये पतला वाला जो प्लास्टिक पेपर है इससे हम साइड की ओर प्लेन कर देंगे, क्योंकि गाइस हमारा जो टेक्सचर है वो कंप्लीट हो चुका है। अभी गाइस बस हम प्लेन कर देंगे एंड हमारा जो केक है वो बनके तैयार हो जाएगा। एंड गाइस मैं आपको बता दूं, आप अगर टॉल केक बनाते हो तो गाइस उसमें फिनिशिंग काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है। तो गाइस आप ध्यान से फिनिशिंग करना एंड गाइस दिखने में भी काफ़ी अच्छा होता है। तो गाइस ये बनके तैयार है, इसको अभी हम बोर्ड पे उठा लेंगे। ये जो बोर्ड है ना गाइस ये है ट्वेल्व इंच का, जो मैं हाफ किलो का जो बोर्ड है वो होता है सेवन इंच का। ये जो बोर्ड है ये है ट्वेल्व इंच का, एक्चुअली ये डेढ़ किलो का बोर्ड है। उसके बाद गाइस हम जो ढाई सौ ग्राम की साइज में जो हाफ किलो का केक है टॉल वाला, इसको भी हम सेम तरीके से आइसिंग करेंगे। एंड गाइस आप जब भी टॉल केक आइसिंग करो तो गाइस आप ये कोशिश करना नाइफ से ही आइसिंग करने का, क्योंकि गाइस नाइफ से अगर मतलब ऊपर की ओर मैटर नहीं करता, साइड की ओर आप नाइफ से ही प्लेन करना, क्योंकि गाइस साइड की ओर जब एक ही बार में प्लेन होगा तो गाइस ये जो फिनिशिंग है वो प्रॉपरली हो जाएगा एंड दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। एंड गाइस उसके बाद भी आप देख रहे हो कि पे क्रीम नहीं लगा, फिनिशिंग सा नहीं हुआ है, वहाँ पे गाइस आपको क्या करना है, नाइफ से ही क्रीम उठा के थोड़ा लगा देना है ताकि गाइस वहाँ पे फिनिशिंग बन जाए।
एंड गाइस आप और एक चीज़ ज़रूर नोटिस करना, देखना गाइस साइड ये जो केक है इसके साइड की ओर एक्स्ट्रा क्रीम निकला हुआ है। अभी मैं प्लास्टिक पेपर से कुछ इस तरीके से कट कर रहा हूँ। आप चाहो तो नाइफ नाइफ से साइड के ओर प्लेन करके ऊपर नाइफ से केक को रिमूव कर सकते हो, जैसे गाइस मैं अक्सर वीडियो पे बोलता हूँ उस तरीके से भी आप कर सकते हो। लेकिन गाइस आप अगर आइसिंग में थोड़ा एक्सपर्ट हो तो गाइस आप इसी तरीके से कर देना। जैसे गाइस आप देख सकते हो साइड के ओर टेक्सचर कंप्लीट हो चुका है। अभी बस हमको ये थोड़ा प्लेन करना होगा। एंड गाइस ये बनके तैयार हो गया है। अभी हम इस केक को टू टियर केक के ऊपर इस तरीके से ड्रॉप कर दिए हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो इसका लुक काफ़ी बेहतरीन हुआ है। एंड गाइस ये जो केक है ये वाइट कलर है, इसलिए गाइस हमने सोचा बोर्ड में भी वाइट कलर ही हम यूज़ करें। अब अगर कोई सा केक, अगर टॉल केक बनाते हो कोई सा कलर का, तो गाइस आपको अब कोशिश करना है इसका जो बोर्ड है इसको भी उसी कलर से कलर करने की, ताकि गाइस इससे क्या होता है, इससे केक का जो फिनिशिंग है एंड केक का जो लुक है वो दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड गाइस ये जो केक है ये एक्चुअली वेडिंग केक है। इस केक के ऊपर मैंने दो फोंडेंट का कपल बना के ऐड किया है एंड थोड़ा हार्ट शेप मैंने कटिंग करके इस केक के ऊपर यूज़ किया है। तो गाइस आप कैसे फोंडेंट का कपल बना सकते हो, कैसे हार्ट शेप बना सकते हो, वो भी मैंने इस वीडियो पे कवर किया है। लेकिन गाइस मैं इस वीडियो पे नहीं दिखाऊंगा, वो मैं अगले वीडियो पे दिखाऊंगा, क्योंकि गाइस ये वीडियो जो था ऑलरेडी काफ़ी लंबा हो गया था, इसलिए गाइस मैंने वो वाले पार्ट को कवर नहीं किया है। अगर मैं टोटली कवर करता तो गाइस ये जो वीडियो है काफ़ी लंबा हो जाता, लाइक आधे घंटे का ये वीडियो बन जाता। तो गाइस आप अगर हमारे चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्री प्रेस करके ऑल पे ज़रूर क्लिक कर लेना, ताकि गाइस मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन अब तक ज़रूर पहुँचे। हालांकि मैं कल ही दस, नौ से दस बजे के अंदर मैं नया वीडियो अपलोड कर दूंगा, जहाँ पे गाइस मैं आपको बताऊंगा कपल एंड हार्ट शेप बना के मैंने इसके ऊपर कैसे ड्रॉप किया है।